नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका mission upsc में। फैक्ट फॉर प्रीलिम्स में आज हम 12 जून के current affairs को डिस्कस करेंगे जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ हैं दोस्तों, ठीक है, और ये डिफरेंट एग्जाम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट होंगी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। जो फर्स्ट न्यूज़ है दोस्तों, इंटरनेशनल रिलीजियस फ्रीडम रिपोर्ट जारी करी गई है। ये किसके द्वारा जारी करी गई है? यूएस गवर्नमेंट के द्वारा जारी करी, करी गई है 2020 के लिए। इसमें इंडिया के कंसर्न को राइज करा गया है। उसमें कहा गया है कि रिलीजियसली डाउनटर्न हुआ है इंडिया के अंदर और पार्लियामेंट में जो मेजॉरिटी है वो अपनी पॉलिसीज को, अ, टेंड कर रही है फ्रीडम, रिलीजियस फ्रीडम को वायलेट करने में। ये बातें इनके द्वारा कुछ कही गई हैं। और इन्होंने इस बात को भी रखा है कि स्पेशल स्टेटस जो हटा जम्मू कश्मीर का, क्रिटिसिज्म करा इन्होंने सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल का जो ग्रांटिंग सिटीजनशिप देता है नॉन मुस्लिम को बांग्लादेश के, अफगानिस्तान के और पाकिस्तान के दोस्तों, ठीक है। और कंडेम करा इन्होंने काउ स्लॉटर लॉस को, एंटी कन्वर्जन लॉस को और मॉब लिंचिंग के लॉस को। तो ये रिपोर्ट इस बारे में चर्चित हुई है कि इंडिया में कैसे रिलीजियसली डाउनटर्न, डाउनटर्न हुआ है। और इसमें जो फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट है दोस्तों, इस रिपोर्ट के अनुसार कि जो बाहर के एनजीओज हैं, सेवरल एनजीओज हैं, उनको प्रोहिबिट करा गया है जो ऑपरेटिंग थे 2010 थे। ये कौन सा फॉरेन रेगुलेशन एक्ट है? 1976 का, ठीक है। और इसमें कहा गया है दोस्तों, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बहुत से एनजीओज को शट डाउन कर दिया जो उनके इंटरेस्ट में नहीं थे, इस एक्ट को अमेंड करके 1976 का जो एफसीआरए एक्ट है दोस्तों, ठीक है। तो सेकंड न्यूज क्या है दोस्तों? New exotic species import guidelines जारी करी गई हैं। ये एडवाइजरी इशू किसके द्वारा करी गई है? मिनिस्ट्री, एक मिनट दोस्तों, ministry of environment, uh, forest and climate change के द्वारा जारी करी गई है दोस्तों। अब इसमें है क्या, जो इंपोर्ट होता है, अ, वाइल्ड लाइफ ट्रेड का और जोनोटिक चीजों का, तो उनके इंपोर्ट पे थोड़ी रेस्ट्रिक्शन लगाई गई है ग्लोबल कंसर्न को देखते हुए, जो डिजीज ना फैले कोविड नाइनटीन के तरह। बहुत सी डिजीजेस जो हमें जोनोटिक हो रही हैं और वाइल्ड लाइफ ट्रेड की वजह से हो रही हैं। तो एक्सोटिक लाइव स्पीसीज किन्हें कहते हैं? वो प्लांट और एनिमल जो अपनी ओरिजिनल रेंज से दूसरी तरफ मूव करते हैं दोस्तों। फॉर एग्जाम्पल, कोई हैबिटेट, अफ्रीकन हैबिटेट का कोई एनिमल है तो उसे आप एशिया हैबिटेट में पालते हैं और उसको बड़ा करते हैं, तो उसकी जो ओरिजिनल रेंज थी वो ट्रांसफर हो गई दोस्तों, ठीक है। तो अपेंडिक्स 1 में, 2 में और 3 में आते हैं साइट्स के कवर्ड में। अभी साइट्स के बारे में आप चर्चा करेंगे, ठीक है। और इसमें कहा गया है जो भी इंपोर्टर होगा उसे एनओसी लेनी पड़ेगी चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन से जो स्टेट का होगा। एनओसी मतलब नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट की भाई इसके जो सारे पेपर्स हैं वो क्लियर हैं और कोई ऑब्जेक्शन नहीं है इसके।
और इसमें क्या है दोस्तों, अगर किसी इंसान पे एक्सोटिक वाइल्ड लाइव स्पेसीज है तो उसको खुद बताना होगा छह महीने के अंदर दोस्तों। और जो फॉरेस्ट ऑफिशियल्स होंगे वो इस बात की पूरी सेफ्टी रखेंगे कि वो हाउस सेफ है और सर्टिफिकेट देंगे उस ऑनर को पूरा वेरीफाई करके छह महीने बाद दोस्तों। दोस्तों इस चीज को हमें लाने की इसलिए जरूरत थी जिससे डिजीजेज जो है उनको हम अपने देश में आने से रोक सकें। इंपोर्ट जो होता है एनिमल्स का पालने के लिए और बहुत सारी चीजों के लिए, तो उनके द्वारा जो डिजीज करी जाती हैं वो हमारे देश में ना फैलें, तो इसलिए थोड़े से लॉज को स्ट्रिक्ट कर दिया गया है। अब साइट्स के बारे में बात करते हैं। साइट्स की फुल फॉर्म है convention of international trade in endangered species. CITES का सेक्रेटरिएट जिनेवा में है, स्विट्जरलैंड में। एडमिनिस्टर करा जाता है यूएनईपी के द्वारा, यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के द्वारा इसको एडमिनिस्टर करा जाता है। और साइट्स करता क्या है, ये इस बात को इंश्योर करता है जो इंटरनेशनल ट्रेड है वाइल्ड एनिमल्स का, प्लांट्स का, वो उनके लिए हानिकारक ना हो। फॉर एग्जाम्पल जो चीता होता है और बहुत से एनिमल्स की जो स्किन होती है वो यूज करी जाती है डिफरेंट पर्पसेस के लिए, उनकी ब्लैक मार्केटिंग भी होती है। तो इस चीज को साइट्स बहुत ध्यान से देखता है। और दूसरी चीज दोस्तों कि मान लीजिए कि आप कहीं से एनिमल इंपोर्ट कर रहे हैं इंडिया के अंदर, तो उस स्पीसीज की, मान लीजिए अफ्रीका के किसी देश से इंडिया के अंदर इंपोर्ट कर रहे हैं, तो उस स्पीसीज को कोई हानि तो नहीं पहुंच रही है, मतलब उनकी जो प्रोडक्शन कैपेसिटी है क्या वो तो कम नहीं हो रही है, क्या उस स्पीसीज को अफ्रीका में तो खतरा नहीं हो जाएगा, ज्यादा इंपोर्ट तो नहीं कर रहे हैं। तो इन सब चीजों पर निगाह रखती है दोस्तों। तो जो अपेंडिक्स वन में आते हैं साइट्स के, वो उनका ट्रेड अलाउ नहीं होता। ये वो पक्षी होते हैं दोस्तों, वो एनिमल्स होते हैं जिनका बहुत कम मात्रा में होते हैं, जब तक उनकी मात्रा बढ़ नहीं जाती उनका ट्रेड अलाउ नहीं करा जाता, या जिनकी ज्यादा ब्लैक मार्केटिंग होती है। सेकंड अपेंडिक्स, इसमें ट्रेड अलाउ होता है, थोड़ी बहुत माइनर परमिशन लेनी होती है, उन एनिमल्स और प्लांट्स के नाम होते हैं। तीसरी हेडिंग, तीसरा अपेंडिक्स जो होता है उसमें ट्रेड की परमिशन होती है दोस्तों, ठीक है। अब नेक्स्ट न्यूज क्या है, नेचर इंडेक्स में इंडिया की रैंक को ट्वेल्थ रैंक मिली है दोस्तों, ठीक है। बाय नेचर रिसर्च के द्वारा एक पॉपुलर स्प्रिंगल नेचर नाम का एक रैंक डाटा निकलता है, उसमें इंडिया को ट्वेल्व रैंक मिली है। टॉप फाइव कंट्रीज कौन सी हैं, USA, China, Germany, UK and Japan दोस्तों। यहां पर देखिए, यहां पर देखिए, ठीक है दोस्तों। अब सीएसआईआर जो है, council of scientific and industrial research और आईआईएससी बेंगलोर ने बहुत अच्छी हाई रेटिंग पाई है दोस्तों। इस नेचर इंडेक्स का मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि नेचर के प्रति जो रिसर्च हो रही है उसमें कौन से देश आगे हैं और कौन से इंस्टीट्यूट आगे हैं जो अच्छी क्वालिटी स्टैंडर्ड डेवलप कर सकते हैं, जिससे एनवायरनमेंट को भी खतरा ना हो और एक हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट की तरफ बढ़ सकें दोस्तों। सेकेंड, इसमें क्या है, जो आई ए सी एस है Indian Association of for Cultivation of Science, इसको सेवेंथ पोजीशन मिली है दोस्तों। Jawaharlal Nehru Centre for Advance Scientific Research fourteen position, N Bose National Centre for Basic Science Kolkata thirty rank इसको मिली है दोस्तों। अब नेचर इंडेक्स 2019 में इसमें यह बात कही गई है कि एक डाटाबेस तैयार करा जा रहा है, क्रिएट करा जा रहा है, जो हाई क्वालिटी जर्नल से लिया जाता था, जो साइंस के तौर पर पब्लिश होते थे साइंटिफिक रिसर्च के लिए, उस हिसाब से इनको रैंकिंग दी गई है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है करंट सिनेरियो को देखते हुए कि कोविड नाइनटीन का जो पेंडेमिक है उस हेल्प को उस वो हमें हेल्प करेगा रिसर्च करने में कि भाई ये जो बीमारियां फैल रही हैं तरी तरीके की, ये किस प्रकार से इंसान के अंदर आ रही हैं, क्या क्या नेचर में कहीं ना कहीं कुछ हम कमी रख रहे हैं या पॉल्यूशन ज्यादा कर रहे हैं। कुछ बीमारियां तो दोस्तों हमको पता है पॉल्यूशन है, लेकिन डेवलपमेंट का दौर भी है, तो एनवायरमेंट और डेवलपमेंट को हमको साथ लेके चलना पड़ेगा, एनवायरमेंट और डेवलपमेंट को, जिससे एक हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट कर पाए दोस्तों। ये अपडेट होता है, ये जो इंडेक्स है हर मंथली और एनुअली रिलीज होता है। अपडेट कैसे होगा, मान लीजिए कोई जर्नल निकला, रिसर्च हुई, तो उस बेस पर उस देश को ऊपर कर दिया जाता है और ओवरऑल रिसर्च का जो डाटा है वो एनुअली पब्लिश होता है। नेक्स्ट न्यूज क्या है, DST department of science and technology Kerala ने एक स्टार्टअप तैयार करा है। क्या तैयार करा है दोस्तों, इसमें जो मास्क है उसकी डिस्पोजल के लिए, क्योंकि बहुत से लोग अब जो मास्क यूज कर रहे हैं सारे इंडियंस और बहुत सी कंट्रीज, वो डिस्पोज कैसे करेंगे, ठीक है। तो इसमें एक स्मार्ट बिन बनाया गया, मतलब बिन मतलब कचरे का डिब्बा, UN UV light based disinfection device है, किसके द्वारा बनाई गई है, डीएसटी के द्वारा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ये डिपार्टमेंट है। वीएसटी मोबाइल सॉल्यूशन, ये दोस्तों मैंने सर्च किया, ये एक प्राइवेट लिमिटेड है कोचिन में। तो डिस्पोजल डिवाइस है जिसका नाम है बिन 19, डेवलप करी गई है Chitra UV based face mask disposal bin technology, जो Shri Chitra Tirunal Institute for Medical Science and Technology का है, त्रिवेंद्रम में, इंस्टीट्यूट ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस जो department of science and technology के अंदर आता है। बेसिकली आपको यह याद रखना है कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी ने डेवलप्ड करा है, किसके साथ मिलके, केरला के एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के साथ मिलके, जिसका नाम है वीएसटी मोबिलिटी सॉल्यूशन। अब इसके फायदे क्या हैं दोस्तों, ये इंटरनेट ऑफ थिंग्स पे बेस्ड होगी, ये कलेक्ट करेगी जो डिसइंफेक्टेड मास्क होंगे और कलेक्ट करेगी कि मास्क को और फिर उसको डिसइंफेक्ट भी करेगी। और ये माइक्रोबियल बायोलॉजिकल टेस्ट के लिए भी यूजफुल होगी कि हम उस मास्क को यूज कर सकते हैं कि माइक्रोब्स किस प्रकार से कार्य कर रहे हैं। और ऑटो सैनिटाइजर होगी डिस्पेंसर, मतलब आप उसको मास्क को उस बिन के अंदर डालेंगे और वो खुद आपके, फिर आप हाथ भी सैनिटाइज कर सकते हैं और वो मास्क भी सैनिटाइज हो जाएगा।
वेब पोर्टल पे स्टेटस अलर्ट होगा, मोबाइल एप्लीकेशन में नेविगेशन होगी, पावर ऑन और ऑफ का अलर्ट होगा और ओपन बॉन, बॉक्स ओपन अलर्ट होगा। ये है दोस्तों वो जो मैं आपको बता रहा था। इसमें सारी चीजें हैं कि आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ अपना मास्क डालना है और फिर इसको वो दूसरे पोर्शन में भी सेंड करेगी। इसमें इसकी डिटेल दे रखी है कैसे ये फंक्शन करेगी कि आप मास्क को ड्रॉप करेंगे कंटेनर के अंदर, बिन के अंदर सबसे पहले, और उसके साथ डालते ही डिसइंफेक्टेंट का चीज जो है, प्रोसेस जो है वो शुरू हो जाएगा। ठीक है, उसको आप ट्रांस, फिर वो ट्रांसफर हो जाएगा खुद ब खुद बराबर वाले बिन में, और जो पर्सन है वो अपने हैंड्स को भी सैनिटाइज कर सकता है। इसमें डालने के बाद ऑटोमेटिक सैनिटाइजर डिस्पेंसर अटैच है इसके साथ, और इसमें कोई ज़रूरत नहीं है फिर आपको टच करने की, स्विच ऑफ ऑन करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये खुद ऑटोमेटिक है और हैंड फ्री इक्विपमेंट है दोस्तों। तो एक बहुत अच्छी चीज़ बनाई है department of science and technology और केरल का जो वीएसटी सॉल्यूशन है दोस्तों। नेक्स्ट न्यूज क्या है दोस्तों, सोनी स्कीम, ये इसका थर्ड फेज लॉन्च कर चुका है। ये स्टेट स्कीम है, कहां की स्कीम है दोस्तों, गुजरात की। ठीक है, सौराष्ट्र नर्मदा अवतारण इरिगेशन स्कीम, इसका थर्ड फेज लॉन्च करा गया है विजय रूपानी जी के द्वारा, जो गुजरात के चीफ मिनिस्टर हैं। की फीचर्स क्या है, जो इसका, इसको 115 डैम्स को फिल करना है नर्मदा वाटर से 15 अगस्त 2020 तक और मार्च 2021 तक दोस्तों। इसका जो फर्स्ट फेज था, अब तो थर्ड फेज लॉन्च हुआ है, जो फर्स्ट फेज था वो पीएम मोदी जी ने लॉन्च करा था आजी थ्री डैम पर अ, 2016 में। सेकेंड फेज जो था उसमें क्या था, 541 किलोमीटर की पाइपलाइन बनेगी जो फिल करेगी 57 रिजर्वेयर को अगस्त 2020 से पहले। और अब थर्ड फेज लॉन्च हुआ है जिसमें 42 डैम बनाए जाएंगे जो फिल्ड करेंगे 457 पाइपलाइन को मार्च 2021 से पहले दोस्तों। और इसमें क्या है न्यूज़ बहुत, ए, स्कीम के अंदर जो ये लॉन्च करी जाएगी कि जो नर्मदा का एक्सेसिव वाटर है, ज्यादा जहां वाटर है उसको डाइवर्ट करा जाए सौराष्ट्र रीजन में। दोस्तों जो सौराष्ट्र रीजन है वो सूखा है, तो वहां पर पानी की बहुत जरूरत है इरिगेशन के लिए और फैक्ट्रीज को चलने के लिए, क्योंकि जल ही जीवन है। जल होगा तो फैक्ट्रीज अच्छे से कर पाएंगी और खेती भी अच्छे से हो जाए, हो पाएगी। तो एक लिंकी, लिंकिंग प्रोजेक्ट है इरिगेशन डैम बनाने के लिए, एक नेट, नेटवर्क पूरा कनेक्ट करा जा रहा है। नर्मदा रिवर के बारे में थोड़ी सी जानकारी लेते हैं दोस्तों। इसको रीवा भी कहते हैं। ये लाइफ लाइन है गुजरात की और मध्य प्रदेश की, ठीक है। और ये ओरिजिन कहां से होती है, अमरकंटक प्लेट्यू एमपी से। और ये फ्लो किसके बीच में करती है, विंध्यास और सतपुरा के बीच में दोस्तों।
विंध्यास और सतपुरा के बीच में, विंध्यास और सतपुरा इनके बीच में ये फ्लो करती है दोस्तों, ठीक है। तो चलिए आज की डिस्कशन में इतनी ही न्यूज़ थी। इसकी जो पीडीएफ हो, पीडीएफ है वो मेरे Telegram चैनल से मिल जाएगी आपको, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो चलिए इस लेक्चर को यहीं पे कंक्लूड करते हैं। Thank you, thank you everyone.